नमस्कार दोस्तों, तो आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि paynearby पर आधार कार्ड से निकाला हुआ पैसा आप अपने account में ट्रांसफ़र कैसे करेंगे। यानी कि आप किसी ग्राहक के आधार कार्ड से पेमेंट करते हैं या फिर विथड्रॉ करते हैं तो उसको अपने account में ट्रांसफ़र कैसे करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आप paynearby पर उसी आईडी पासवर्ड से लॉगिन कर लें और उसके बाद देखिए ऊपर की तरफ ट्रेड का ऑप्शन है जहाँ पर हमारी इनकम शो हो रही है, उस पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर हमारे पैसे दिख रहे हैं चौंतीस सौ छप्पन रुपये और साथ ही हमारे दोनों बैंक account दिख रहे हैं, क्योंकि मैंने जोड़े हुए हैं तो दोनों दिख रहे हैं। अगर आपके में जुड़े नहीं हैं तो आपके में नहीं दिखेंगे। तो सबसे पहले बैंक account जोड़ लें, जिसके लिए मैंने पिछली वीडियो बताया है। यहाँ पर देखिए हम अपने पैसे डाल देंगे जो भी हमको ट्रांसफ़र करने हैं। मिनिमम दस रुपये हैं, मैक्सिमम चार्ज इतने डाल सकते हैं। और यहाँ पर देखिए एक पेमेंट मोड भी है जिसको फास्ट I am P S और स्लो I am P S, तो एक को चुनना होता है, हम फास्ट को चुन लेंगे। इसके बाद एक बैंक account चुनेंगे, कोई सा भी चुन सकते हैं। और इसके बाद नीचे की तरफ एक ऑप्शन है मूव टू बैंक, उस पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए मूव टू बैंक है, इस पर हम क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। ये मोबाइल नंबर वही है जो इस इस आईडी पर रजिस्टर्ड है, यानी कि इस आईडी पर जुड़ा हुआ है। और यही मोबाइल नंबर आपके account के साथ भी जुड़ा होना चाहिए, ये बहुत ही ज़रूरी है। तो देखिए हमारे में ओटीपी आ चुका है, हम वो यहाँ पर फिल कर देंगे। तो इस प्रकार से ओटीपी डालने के बाद सिंपल वेरीफाई पर क्लिक करेंगे और कंफर्म पर क्लिक करेंगे और ओके कर देंगे। तो हमारा पैसा यहाँ से ट्रांसफ़र हो गया है, लेकिन तुरंत पैसा वहाँ पर नहीं पहुँचता, यानी कि बैंक account में नहीं पहुँचता। ये अभी हाल ही में हो गया paynearby पर, पहले तुरंत पहुँच जाता था, लेकिन फिर भी इसमें टाइम नहीं लगता है। कभी-कभी 10 मिनट, 5 मिनट और आधा घंटा लगता है, आपके खाते में पैसे आ जाते हैं। लेकिन जब अगर कभी बैंक के सर्वर स्लो हो तो 24 घंटे भी लग जाते हैं। तो आप परेशान ना हो, इनका कस्टमर केयर सर्विस काफ़ी अच्छा है, आप कभी भी फ़ोन करके जानकारी ले सकते हैं। तो देखिए paynearby पर हम लॉग आउट कर चुके हैं। अब मैं आपको मैसेज में चल के दिखा देता हूं कि मैसेज आया कि नहीं आया। तो आप देखिए यहाँ पर चौंतीस सौ इक्यावन रुपये, जैसे कि मैंने आपको दिखाया था चौंतीस सौ छप्पन रुपये हमने ट्रांसफ़र किए थे, जो कि पाँच रुपये कट जाते हैं हर बार। तो आप जितना हो सके पैसे काफ़ी ज़्यादा हो जाएं तभी ट्रांसफ़र करें, हर बार हज़ार हज़ार रुपये ट्रांसफ़र ना करें, नहीं तो पाँच रुपये तो कटेंगे ही कटेंगे। ये इसका रूल है, यानी कि नियम है। तो आपने देख लिया कि पैसे कैसे आते हैं और कितने रुपए कटते हैं। यहाँ पर नियर बाई टेक्नोलॉजीज़ ये सब कुछ लिखा हुआ है बैंक account के साथ। तो उम्मीद है अब आप समझ गए होंगे कि paynearby से पैसा कैसे निकालते हैं, यानी कि अपने बैंक पे ट्रांसफ़र कैसे करते हैं।